नित्यम और सावी ने छोड़ा डाल्मिया हाउस रक्षम नेली नित्यम के सामान की तुलाशी वेदिका ने छोड़ा नित्यम और सावी का साथ कलर स्टीवे के शो सावी की सवारी में फाइनली अब वो मौका आ गया है रक्षम और सोनम जितके लिए बेसबरी से इंतिजार कर रहे थे नित्यम और सावी ने फैसला कि आही दालमया हाउस छोड़ने का क्योंकि रक्षम भी यही चाहता है अब रक्षम उन्हें धक्के मार के ना निकाले इसलिए वो इज़त से निकलना चाहते हैं लेकिन यहां पे सबसे बड़ा तब आता है जो वेदिका नित्यम की माफुद अब उनके साथ जाने से इंकार कर देती है वेदिका ने रक्षम की डिये इस तरह से रक्षम को वो गट्टू कहकर पुकारती है वेदिका का यही कहना है कि वो गट्टू के साथ यही रहेगी जो नित्यम अपना सामान पैक करके एकडाल में हाउस से निकलता है तो उसी वक्त रक्षम उसे रोग देता है पहले तो वो उसकी सूटकेस को लात मारता है बाद में नित्यम के सामान की तलाशी भी ली जाती है कि आखी वो यहां से क्या कुछ लेकर जा रहा है रक्षम अपने जानवरों जैसे हरकत से बास नहीं आ रहा है और अब उसने नित्यम की पुरी फामली फोटो को भी फार्ट कर फेट दिया है नित्यम और सावी राधा कृष्णी की मोर्शी लेकर घर से निकल तो गए है अब उनकी दिन्दीगी की नए शुरुवात कैसी होगी यह सब कुछ देखना जिलस्वस्पोगा और वेधिका ने आखिर नित्यम को छोड़ के गट्टू यानि रक्षम का सास क्यों दिया है य हमें अपनी राए कोमेंट सेफ्षिन में जरूर पता हैं और चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें